हां जी ते बहुत बहुत स्वागत है तोड़ा आज दे व्लॉग विच असी हुन अपना शिम्ला तो कुफरी गए कुफरी तो असी हुन चैल पहुंच गयां ते तौनु आज चैल दे विच असी दिखावांगे चैल पालस एक चैल दा गुर्दवारा है ओ तो अनु जरूर विजट करावांगे असी चलांगे अंदर चैल पालस ते तो अनु सारा कुछ दिखावांगे अंदर कि किस टाइब दा उस टैम दा जड़ा पालस सीगा किदा दा नजर आंदा है तो उसी एंड तक जरूर बढ़े व्लॉग तो चलो चल दे अंदर चैल पैलेस कि अंदर जान तो पहला देखनी है एक है कि दो सब्सक्राइब टिकेट है पर पर सब्सक्राइब तो तुसी अंदर खानू लेकर नहीं जा सकते ते रेजिरेंश ले सब्सक्राइब नहीं जा सकते और एंट्री टिकेट से जो एक टिकेट लोंगे ते एक ही वैलिड है बंदे पास ते चलो चल दे आप चैल पैलेस है लो जी अब देख लोगी किन्नी वधिया जगया ते पैलस बनाः सीगा महाराजा भुपिंदर सिंग ने एक गलत अनुआ दस दिये कि जड़ा चैल जो पान्डर सीगा चैल दे पान्डर भी ओई सी चैल दा निर्मान सीगा ओभी उनना ने ही कीता सीगा महाराजा भुपिंदर सिंग जी ने तेहुन असी पहुंच गे हाँ जी चैल पैलेस यह है चैल पैलेस ठीक है जो कि बनाया था महाराजा भुपिंदर सिंग ने 1891 के दुरान और इतनी बढ़िया जगा है इन्वार्मेंट इतना बढ़िया इसका कि मैं आपको बता नहीं सकता जो इसका फ्रेग्रेंस अई रिया कि वह भी बहुत ही अच्छी है पूरा ग्रीन फॉरेस्ट है उसके भीच में यह मनाया था महाराजा पुपिंदर सिंग जी ने पैलेस जो की ब्रिटिश टाइम के दुरान ब्रिटिश ने उन्हों से चीन लिया था और अब जो इसको चल की की चीजा बनाई ऐसी गिया ते होन देख लो कौन होते राज कर रहा है ते महराजा और पते अला जी ने बनाया सीगा ते चैल पैलेस है जड़ा देख सकते तुसी एदा इतिहास है ते जड़ा है टोटल पैलेस है सेवन्टी टू एकटदे विच फैले आवाया है ते स्क्रीन शॉट लेग सकते हो ते एदा इतिहास पूरा देख सकते हो ते चलो ओन चलने हां चैल पैलेस ते अंदर कि अग्याइब करें तुसी देख सकते हो एस अब उस टैम ती अहीं तस्वीरा ने ते उस टैम यहीं मूर्तियां पहियां यहने एस सारा ओही पहले से जो उस टैम महराजा और पटे आला कूपिंदर सिंग देंदर सिगा देख लो किने वज्या ही लोकेशन दे किना वज्या बने हुए है अली शान चीचांर बंदे चले जाने ने पिछे उनना ते मेल राय जान देने ते मेल ता फिर किसे और दा कब जा ओजान दा है यहीं नियम है दुनिया दा ते एने महाराजा पूपिंदर सिंग ते इना दे गल दस्दियां तो अनू कि इना ने अराउंड 1900 तू 1938 तक राज किता और बने रहें महाराजा अफ पट्याला ते अठती साल दा राज सी गाए ना दा जो यह है रोयल बार है उस टाइम का तो आप जैक कर सकते हैं एक बारी अज़े उस टाइम दा जड़ा है गार रॉयल बार है तुसी अगर इंडिनियर सारा देख रहे हो ऐसाब उसी टाइम दा है अब पराणिया तस्वीरां लगे हुए है अधे लो 1903 तस्वीर है तो यह तुसी देख साथ देओ जदो श्यम्मला अठाणा चुरासी देविच के में दे लगदाशिया आए नज़र आ देखो माल रोड जिड़ा 1870 विच के में दे लगदाशिया आए ते आहाया लांज एरिया ते उस टाइम दे सारी चीजा बनी होई है अधे लोग आए जाजित थे मीटिंग्स होगारा हुंदिया होनगी है उस टैम दिया है ते पूरी फीलिंग देखो ओही आ रही है है हैं यह में बेंदे हुणे हैं ते एमें करके मेटिंग चाल दी होनी है हाँ जी सरदार गुट सिम्रन सिंग जी आप क्या ख़वर लाएं है जो वहां से ब्रिटिस सरकार जो हमारे इस पटियाला को कबजा करकर शिमला में आने वाली है उसके बारे में क्या सूचना दे रहे हैं हमारे से तो कोई नहीं लड़ सकती सरकार हमारे को सिरफ जो हरा सकता है वो हमारा खुद का सिस्टम हरा सकता है इतना दे कुछ सिस्टम होंदे होंगे उस टेम इते बैठके महाराजा पुपिंदर सिंह राज कर दे होंगे ते अपने जड़े तिसाथी बैठ दे होंगे उनना अलसलाहां कर दे होंगे ऐ देखलो जी जगह मेंनु ते पूरी ओही फिलिंग अंदी हुई है स्टेम कि इतना ना वर कर दे हो आज किता हुएंगा कितना सरकार हां थे खिलाफ लड़े होंगे ते किम है जड़ी ब्रिटििस सरकार आई होएगी उन्हाथ खिलाफ लड़के किदा उनने जो मतलब नcomb खुआ गया होएगा ते उन्हादे के में मिसूस किता लगया होएगा अनु एस सोचन वाली गाल ते जिडे विचले बंदे सीगे पंजाब अनु पंजाब नहीं कर पाए बट जिडे विचले होंदेने वो काम खराब कर जन देने ते तानु पता है सिख राज जड़ा सीगा उक भी खतम ना हुंदा अगर विच खतम आ गया है नहीं सिगा इभी सिटम कुछ भी पावर सिख राज नु उस टेम नहीं खतम कर सक दी सिग अगर विच खराब बंदे ना होंदे में यहां जी महाराजा पिंदर सिंह का डाइनिंग एरिया जहांपर मुखी सी टाइम अपना खाना खाया करते थे तो यह चेक कर सकते हैं आज अब एक वारीट वह टाइम पर टिफ्रेंट डिफेरंट ट्रीके के हमें खाया जाते थे और सारा फैमिली बैटके यहां पर खाना खाया करती थी और यह जितना भी आर्किटक्ट देख रहे हैं यह सारा उसी के टाइम का फर्नीचर पड़ा हुआ है आज मेरी महरानी किनी सुनी लग रही है क्या बात है तो दूरों ज्यादा निगा जान दी हुणी है तो किना वदिया स्टेम सिस्टम हुंदा होना बट ब्रिटिस सरकार ने सारा सिस्टम चौपड करता ते उन्हां नू इत्थों हटा आके शिम्ला तो निकालता बार बिलिट्स है गाए सामने है है का मिलादा एंट्री फोर स्टाफ ओनली है ते हुन इस टेम पता नहीं है देख सकते है क्योंकि शायद एंट्री नहीं है हुन सडली ते जरो इन्हें वड़े राजे सीगे ते उनन दे शौंक भी फिर उद्धान दी सीगे देख लो एजी रा कमरे तो बार अपना व्यू करना वदी आया देखो ते देखो जो दो महाराजा पुपिंदर सींग चल गे अंदे उनने हमें करके ते क्या टॉर होंदी हुनी है देखन वाली गाला ते सोचन वाली गाला सब कुछ चीज्जां इते ही रह जानी है नहीं रिसां तेरी है महार अरजी सेंग उन्हादे वी इतना ही राज होया करदा सी इतना ही उन्हादे पैलस भी ने यह है चैल पैलस महाराजा पुपिंदर सेंगी जा अधिक लोगी आए सारे उसी टाइम दे बने होए ने सारा आर्किटेक्ट सारा इंटीर जिन्हें भी गुड़न दिया चीजाने ए उसी टाइम दियाने सारी है अधिको जी अधिक सोफे वी जडे देख रहे ने तुसी एवी सारे उसी टाइम देने जद्व राज हो या करदा सी आ आ देखलो ए बॉलीवूड मोविस जडि इते पैले से शूट की थियंगे अने नाम है अधिवि सीरिल्स हुई ए थी बनी है फिल्मा हां जी ते हून असी जड़ा क ते हवा चल दी पी और हवा दी अवाज देखो अलग जी अवाज जा रही हो कि सारे पेड़ने है नहीं ही ते नहीं थे चल रही है सो से ओधी अवाज फिश्श भू ही अलग है क्या जबर्दस्ट जगह है किना वड़ा गार्डन है ते पूरा देखो पिछो नजर आ रहे है पैलेस टे वाकिंग एरिया बना रख्या देखो किना वजिया आना टे बैठरन दा सिस्टम भी उस टेम दा बना रख्या यह ते चूले वगारा होण गे उस टेम ते यही सिस्ट कुछ भी आके खा सकते हो इंजोई कर सकते हो इते बैठके इनना अच्छा मौसम है और होई पिछो व्यू देखो एक वारी क्या बात है जी क्या बात है तो फिर यह था वो चैल पहले जो आज आपको हम दिखाने लेकर आए हैं तो इतना बड़ीया पहले सापको दिखाया होप है आपको यह जो हमारा व्लॉग पसंद आ रहा होगा अब अम इसके बाद जाएंगे जो चैल का गुर्दवारा सायव है वह भी आपको दिखाएंगे तो यहां से निकलते हैं ब्यूटिफुल चैल पहले से और अलवीदा कहते हैं इस जगह को और होप करते हैं आगे हम दुबारा भी आएं आपको फिर दुबारा से दिखाएंगे जब यहां पर सारी स्नोफॉल पड़ी होगी चलो चलते हैं गुर्दवारा चैल का लो जी आ